jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
मुख्यमंत्री पद से हेमंत सोरेन दे सकते हैं इस्तीफा, कैबिनेट की बैठक। गुरुवार शाम चार बजे से कैबिनेट की बैठक है। इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बड़ा फैसला ले सकते हैं। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। इस्तीफा देने के बाद फिर से सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं। बता दें, कैबिनेट की बैठक में इस पर निर्णय हो सकता है। शाम चार बजे से प्रोजेक्ट भवन सचिवालय में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है। कैबिनेट के सभी मंत्री बैठक में शामिल होने के लिए सचिवालय पहुँच गए हैं। उधर झामुमो और कांग्रेस के प्रतिनिधिमंडल को Jharkhand राजभवन ने शाम चार बजे मिलने का भी समय दे दिया है। इससे पहले सूचना आई कि राजभवन ने मिलने का समय नहीं दिया है, लेकिन बाद में राजभवन ने पुष्टि की है कि शाम चार बजे राज्यपाल रमेश बैस ने समय दे दिया है। यह प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल से मिलकर यह जानना चाहता है कि हेमंत सोरेन के बारे में चुनाव आयोग ने क्या मंतव्य भेजा है। dumka हत्याकांड, शाहरुख नईम उगलेंगे मर्डर के राज। dumka की लड़की के हत्याकांड के दोनों आरोपियों शाहरुख हुसैन और नईम उर्फ छोटू अब सारे घटनाचक्र से पर्दा उठाएंगे। दरअसल मामले की जांच कर रही पुलिस ने दोनों को बहत्तर घंटे के रिमांड पर ले लिया है। इस मामले की जानकारी जिले के एसपी अंबर लकड़ा ने दी है। एसपी ने बताया है कि शाहरुख हुसैन और नईम को पूछताछ के लिए बहत्तर घंटे के लिए हमने रिमांड पर लिया है। बता दें कि इस मामले में संथाल परगना के डीआईजी सुदर्शन प्रसाद मंडल ने एक एसआईटी का गठन किया है, जिसका नेतृत्व एसपी अंबर लकड़ा कर रहे हैं। आईएएस पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई। Jharkhand में निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर Jharkhand उच्च न्यायालय में आज सुनवाई हुई। अदालत ने केस डायरी की मांग की है। पूजा सिंघल की ओर से 18 अगस्त को ही नियमित जमानत के लिए अदालत में अर्जी दाखिल की गई है। वह पिछले तीन महीने से ज़्यादा समय से जेल में बंद हैं। इससे पहले रांची ईडी की विशेष कोर्ट ने 3 अगस्त को पूजा की बेल पिटीशन खारिज करते हुए उन्हें जमानत देने से इनकार कर दिया था। इसके बाद अब पूजा सिंघल ने हाई कोर्ट में नियमित जमानत के लिए याचिका दाखिल की गई है। गौरतलब है कि ईडी ने 5 मई को पूजा सिंघल के 25 ठिकाने पर छापेमारी की थी। इसके बाद ईडी ने पूजा सिंघल और सीए सुमन सिंह को गिरफ्तार किया था। चतरा पुलिस ने टीएसपी जोनल कमांडर भैरव गांझू को किया गिरफ्तार। चतरा जिला पुलिस ने तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी उग्रवादियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए जोनल कमांडर भैरव गांझू उर्फ भास्कर को गिरफ्तार कर लिया है। उसके पास से एक अमेरिकन राइफल और एक पुलिस से लूटी हुई इंसाफ राइफल तथा 702 कारतूस बरामद किया है।
बता दें, भास्कर की गिरफ्तारी सिमरिया थाना क्षेत्र में हुई है। भास्कर के खिलाफ चतरा एवं लोहरदगा जिले के विभिन्न थानों में कम से कम 16 मामले दर्ज हैं। पुलिस को लंबे समय से उसकी तलाशी थी। पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन ने इसकी जानकारी देते हुए बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि सिमरिया थाना क्षेत्र में टीएसपीसी के सेकेंड चीफ आक्रामक का दस्ता सक्रिय है। उसी के आलोक में सिमरिया अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी अशोक प्रियदर्शनी के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया गया। सुखाड़ प्रभावित किसानों को रबी बीज पर 100 प्रतिशत सब्सिडी। भीषण सुखाड़ का सामना कर रहे पलामू प्रमंडल के किसानों के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, कृषि निदेशक निशा उरांव ने कहा है कि स्थिति बहुत गंभीर है। खरीफ फसलों की भरपाई संभव नहीं है। रबी फसलों के लिए सरकार किसानों को मदद करेगी। इसके लिए सौ फीसदी सब्सिडी पर किसानों को बीज मुहैया कराई जाएगी। पलामू में वर्षा कम होने के कारण उत्पन्न स्थिति का आकलन करने कृषि एवं पशुपालन निदेशालय की टीम पलामू पहुंची। टीम अलग अलग प्रखंड क्षेत्रों का दौरा कर धान एवं बरसात के मौसम में होने वाले अन्य फसलों के आच्छादन की स्थिति का जायजा लिया है। वहीं वर्षा कम होने के कारण उत्पन्न स्थिति को जाना। कृषि एवं बागवानी निदेशक निशा उरांव ने चैनपुर प्रखंड एवं मेदिनीनगर सदर प्रखंड के चियाकी क्षेत्र का भ्रमण किया है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में सत्तर पदों पर भर्ती। Jharkhand के सभी 24 जिलों में आईसीएआर शत प्रतिशत वित्त संपोषित कृषि विज्ञान केंद्र कार्यरत हैं। इनमें 16 केंद्र बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के प्रशासनिक नियंत्रणाधीन हैं। इन केंद्रों के लिए बीएयू के निदेशक प्रशासन ने पहली बार कुल सत्तर पदों पर नियुक्ति के लिए अधिसूचना जारी की है। इससे पहले बीएयू द्वारा केवीके के लिए 2005 में बहाली निकाली थी। सत्रह वर्षों के बाद फिर से निकली इस वैकेंसी में सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट के सत्ताईस पद, फार्म मैनेजर के छः पद, प्रोग्राम असिस्टेंट के पाँच पद, प्रोग्राम असिस्टेंट कंप्यूटर के सोलह पद और असिस्टेंट के सोलह पद शामिल हैं। बता दें, सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट का वेतन पंद्रह हज़ार छः सौ से उनचालीस हज़ार एक सौ ग्रेड पे चौवन सौ रुपया होगा। Jharkhand में बड़ी संख्या में बच्चे कुपोषण के शिकार। हमारे नौनिहाल स्वस्थ होंगे तभी उनका शारीरिक और मानसिक विकास होगा, लेकिन Jharkhand में जब अभी भी बड़ी संख्या में बच्चे कुपोषण से ग्रसित हैं तो उनका विकास प्रभावित होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। बता दें, स्थिति यह है कि Jharkhand में स्वास्थ्य विभाग, महिला एवं बाल विकास विभाग, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा कई कार्यक्रम चलाए जाने के बाद भी यहाँ कुपोषण की समस्या बनी हुई है। भले ही इसमें कुछ सुधार हुआ हो, लेकिन आंकड़े अभी भी चिंताजनक हैं। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच की रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में अभी भी उनचालीस पॉइंट चार प्रतिशत बच्चे पाँच वर्ष तक के आयु के अनुसार कम वजन के हैं। इस आयु वर्ग के बाईस पॉइंट चार प्रतिशत बच्चे अपनी आयु के अनुसार लंबाई में नाटे हैं।
dumka मर्डर केस में परिजनों से मिली राष्ट्रीय महिला आयोग। dumka की बेटी की हत्या मामले को लेकर राष्ट्रीय महिला आयोग की दो सदस्यीय टीम 31 अगस्त को dumka पहुँची। दिल्ली से आई आयोग की टीम परिजनों से मिलने के बाद रांची में Jharkhand के डीजीपी से भी मुलाकात करेगी। बता दें, टीम डीजीपी से मुलाकात के बाद रिपोर्ट सौंपेगी। आयोग की दो सदस्यीय टीम में राष्ट्रीय महिला आयोग की अंडर सेक्रेटरी शिवानी डे और आयोग की लीगल काउंसलर शालिनी सिंह शामिल थी। इस दौरान शिवानी डे और शालिनी सिंह ने परिजनों से बात कर पूरी घटना की जानकारी ली। साथ ही जिस कमरे में अंकिता को जलाया गया था, वहां जाकर एक एक चीज़ों को देखा। आयोग की टीम ने परिवार से उन परिस्थितियों को जाना जिससे अंकिता की जान गई। लोहरदगा उपायुक्त ने पोषण जागरूकता रथ किया रवाना। लोहरदगा उपायुक्त डॉक्टर वाघमारे प्रसाद कृष्ण ने राष्ट्रीय पोषण माह एक से तीस सितंबर के तहत पोषण जागरूकता रथ को समाहरणालय परिसर से सभी प्रखंडों के लिए रवाना किया। रथ के जरिए ग्रामीण क्षेत्रों में ऑडियो के माध्यम से एनीमिया, कुपोषण, पोषण को दूर किए जाने के लिए स्थानीय साग सब्जियों का सेवन करने, जल संरक्षण के प्रति जागरूकता संदेश दिया जाएगा। इस मौके पर सभी उपस्थित लोगों को बच्चों, किशोरों और महिलाओं को कुपोषण मुक्त, स्वस्थ और मजबूत करने, राष्ट्रीय पोषण माह के दौरान हर घर तक सही पोषण संदेश पहुँचाने, पोषण अभियान देशव्यापी जन आंदोलन बनाने की शपथ दिलाई गई। प्रशिक्षित बेरोजगार शिक्षकों का मामला पटना हाई कोर्ट। संयुक्त बिहार के समय प्रशिक्षित बेरोजगार शिक्षकों का मामला पटना हाई कोर्ट में पहुँच गया है। टीचर ट्रेनिंग करने के बाद भी नौकरी नहीं मिलने वाले ने पटना हाई कोर्ट में रिट याचिका दायर की है। इसमें बिहार सरकार के साथ साथ Jharkhand सरकार को भी पक्षकार बनाया गया है। इस मामले में वर्षों के लड़ाई लड़ रहे राजेंद्र प्रसाद सहित अन्य ने याचिका दायर कर नियुक्ति करने की मांग की। साथ ही साथ कोर्ट के आदेश के बाद भी नौकरी से वंचित करने का आरोप लगाकर मुआवजा देने की भी मांग की है। बता दें, राजेंद्र प्रसाद ने बताया है कि कोर्ट में जल्द ही इसकी सुनवाई शुरू होगी। मामला पर रणनीति तय करने के लिए 4 सितंबर को गिरिडीह से सरिया दुर्गा ठाकुर बाड़ी मैदान में बैठक रखी गई है। रांची में शुरू होगा नाइट मार्केट। रांची नगर निगम की ओर से शहर की हृदय स्थली मोराबादी मैदान के समीप नाइट मार्केट बनाया जा रहा है। जल्द ही यहां शाम छः बजे से रात्रि ग्यारह बजे तक नाइट मार्केट सजने लगेगा, जिसमें लोग खरीदारी के साथ लजीज व्यंजनों का लुत्फ उठा सकेंगे। नाइट मार्केट के लिए बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम के दक्षिणी छोर को चिन्हित किया गया है। इसकी तैयारियाँ अंतिम चरण में हैं। यहाँ खाली जमीन पर पेवर ब्लॉक बिछाया जा चुका है, साथ ही गार्डन चेयर भी लगाया जा चुका है। फर्श का निर्माण कार्य पूरा होने के बाद यहाँ रंग बिरंगे लाइटें लगाई जाएगी। इससे यहाँ आने वाले लोगों को अलग सा एहसास होगा।
भीख मंगवाने की मंशा से बच्चों के अपहरण मामले में Jharkhand तीसरे स्थान पर। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के ताजे आंकड़े की माने तो पूरे देश में भीख मंगवाने के लिए बच्चों के लिए अपहरण के मामले में Jharkhand वर्ष 2021 में तीसरे नंबर पर रहा था। आंकड़े के अनुसार पूरे देश में बच्चों को भीख मंगवाने के लिए अपहरण के सैंतीस मामले दर्ज हुए थे। वहीं कुल इकतालीस बच्चों का अपहरण हुआ था। इनमें तेरह मामले असम के, जबकि नौ मामले महाराष्ट्र के थे। तीसरे नंबर पर Jharkhand का स्थान रहा था। यहाँ कुल सात मामले दर्ज किए गए थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.